Hello everyone, hope आप सब बढ़िया होंगे। तो स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक। हमारा आज का टॉपिक है national commission for SC. ये वही सीरीज़ में है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ की ही सीरीज़ में हमारा नेक्स्ट टॉपिक है ये national commission for SC. तो जैसे कि बाकी की सारी हमने कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ अब तक की हैं, तो उसी में ही आज हम इसको कंटिन्यू करेंगे। National commission for SC, यानी नाम से ही पता लग रहा है किन के लिए, शेड्यूल कास्ट के लिए जो एक संवैधानिक बॉडी बनी हुई है उसका नाम है national commission for ST SC. तो अब अगर ये बॉडी संवैधानिक बॉडी है तो ऑब्वियस सी बात है कि संविधान में इसका जिक्र होगा। तो संविधान में कहाँ पे है इसका जिक्र? तो इसका जिक्र है part sixteen of the Indian constitution. Bharat सरकार के सं, भारत के संविधान के जो पार्ट सिक्सटीन है उसमें कौन से आर्टिकल? आर्टिकल 338। तो इस आर्टिकल में national commission for SC की जो प्रोविजंस हैं वो इस आर्टिकल में आती हैं। तो अब ये कौन सी बॉडी है? कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। क्यों? क्योंकि ये बॉडी कैसे बनी है? क्योंकि इसने अपनी सीधी सीधी पावर्स को डेराइव किया है कॉन्स्टिट्यूशन से। पार्लियामेंट में कोई एक्ट पास नहीं हुआ इसको बनाने के लिए। ये जब से संविधान बना है, जब से हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना है, तब से ये बॉडी मौजूद है। जैसे कि नेशनल कमीशन फॉर विमेन है, नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज़ है, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन है, ठीक है, then commission है for the protection of child child rights. तो ये सारे के सारे जो कमीशन हैं ये स्टैचुरी कमीशंस हैं, यानी ये कैसे बनाए गए हैं, ये पार्लियामेंट में, संसद में एक्ट पास करके इन कमीशंस को बनाया गया है। बट अगर आप national commission for SC की बात करोगे, इसी में ही आता है national commission for SC, national commission for ST scheduled tribes and national commission for OBC other backward classes. तो ये तीनों जो कमीशंस हैं इनका जिक्र संविधान में है, ठीक है। तो national commission for SC एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, ये कोई भी स्टैचुरी बॉडी नहीं है। अब ये बॉडी किस प्रकार से बनी, यानी ये इवॉल्व कैसे हुई, इसका इवोल्यूशन कैसे हुआ? क्या जब से हमारा संविधान बना था तब से ही ये बॉडी हमारे संविधान में है? तो इसका आंसर है नहीं, ऐसा नहीं है। जब हम जब सबसे पहले जब स्टार्टिंग हुई थी हमारे संविधान की, तो उस समय क्या था, एक प्रोविजन थी, एक कमिश्नर था, यानी एक सिंगल कमिश्नर था जो कि एससी और एसटी दोनों के वेलफेयर के लिए काम करता था। तो कौन था? कमिश्नर था ओरिजिनली ओरिजिनली सिर्फ एक कमिश्नर था जो किसके लिए था, for S Cs and S Ts, ठीक है, जो कि किसके लिए काम करता था, किसके वेलफेयर के लिए काम करता था, एससी और एसटी के वेलफेयर के लिए काम करता था। ये क्या था, पहले सिर्फ एक ही कमिश्नर होता था, ठीक है। फिर क्या हुआ, इन 1978 एक कमीशन तैयार किया गया जो ना तो कमीशन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी था, यानी ना ही तो उसका जिक्र कॉन्स्टिट्यूशन में किया गया और ना ही पार्लियामेंट ने, संसद ने कोई एक्ट पास किया उस कमीशन को बनाने के लिए। एक मेयर से रेजोल्यूशन से उस कमीशन को बना दिया गया। तो इसका मतलब ना तो वो, वो जो, अ, कमीशन था ना तो वो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी था, ना ही वो स्टैचुरी बॉडी था, क्योंकि ना ही वो कॉन्स्टिट्यूशन से बना था, ना ही वो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से बना था, ठीक है। तो वो एक नॉन स्टैचुरी बॉडी था जो कि रेजोल्यूशन से बना था। तो 1978 में क्या किया गया, एक कमीशन सेटअप कर दिया गया, ठीक है। Commission was set up for किसके लिए, एससी एंड एसटी दोनों के लिए, दोनों के लिए एससी और एसटी दोनों के लिए एक ही कमीशन बनाया गया था। Commission was set up for SC and ST. और ये कैसा कमीशन था, नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल यानी संवैधानिक भी नहीं एंड नॉन स्टैचुरी, स्टैचुरी भी नहीं। तो फिर मैम कमिश्नर का क्या हुआ, कमिश्नर भी उसी ऑफिस में था। तो जो कमिश्नर थे उन्होंने क्या किया, जो कमिश्नर थे उन्होंने कंटिन्यूज टू एग्जिस्ट या होल्ड ऑफिस। तो जो कमिश्नर थे उनकी जो पोस्ट थी that continue to exist, वो कंटिन्यू ही रही, ठीक है। बट उसके साथ साथ वो कमिश्नर की हेल्प के लिए, कमिश्नर को के साथ साथ कमिश्नर की पोस्ट तो थी ही, उसके साथ साथ एक कमीशन सेटअप कर दिया गया था, नॉन स्टैचुरी कमीशन सेटअप कर दिया गया था। कैसे किया गया था, बाय रेजोल्यूशन। Then उसके बाद क्या हुआ, 1987 में ये जो कमीशन सेटअप हुआ था इसकी कुछ पावर्स को मॉडिफाई कर दिया गया, यानी इसकी पावर्स को क्या कर दिया गया, बढ़ा दिया गया। तो powers of commission was modified, तो जो कमीशन था उसकी पावर्स को मॉडिफाइड कर दिया गया, बढ़ा दिया गया एंड उसका नेम भी रिप्लेस कर दिया गया और नेम क्या रख दिया गया उसका, national commission for SC and ST. तो क्या कर दिया गया 1987 में जो ये कमीशन सेटअप हुआ था 1978 में उसकी पावर्स को और ज़्यादा बढ़ा दिया गया, प्लस उसके साथ उसका नाम चेंज कर दिया गया national commission for SC and ST. तो मैम कमिश्नर, कमिश्नर अभी भी वहीं पे है, कमिश्नर भी है और कमीशन भी है, ठीक है। नाउ इसके बाद अब इसके बाद क्या हुआ, 1987 के बाद देन 1990 में फाइनली क्या होता है, अब तक ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है, अब तक इसका जिक्र संविधान में नहीं है, ठीक है, ये मेयर एक रेजोल्यूशन से बॉडी बनी हुई है। 1990 में भारत के संविधान में एक संशोधन होता है, sixty fifth constitutional amendment act 1990, जिसने क्या कर दिया, ये जो national commission for SC ST था, ये जो मल्टी मेंबर कमीशन था, इसको संवैधानिक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, एक हाई लेवल कमीशन बना दिया गया। तो इसका मतलब sixty fifth constitutional amendment act 1990 में जो मल्टी मेंबर कमीशन था, national commission for SC and ST, इसको क्या बना दिया गया, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, इसको संवैधानिक बॉडी बना दिया गया। प्लस उसके साथ साथ क्या कर दिया गया मैम, अब कमिश्नर, अब कमिश्नर की पोस्ट को खत्म कर दिया गया, यानी अब जो कमिश्नर की पोस्ट थी यहाँ पे क्या हो गई, वो खत्म हो गई। इस कमीशन ने ही इसको भी रिप्लेस कर लिया था, यानी इट गॉट रिप्लेस्ड। तो अब क्या हुआ, sixty fifth constitutional amendment act 1990 में ये जो कमीशन बनाया गया था 1987 में, national commission for SC and ST, इसको कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी बना दिया गया क्योंकि संविधान में संशोधन किया और संशोधन करने के साथ साथ इसका जिक्र आ गया संविधान में। और ये जो कमिश्नर पहले हुआ करते थे 338 में, उसको अब रिप्लेस कर दिया गया और उसकी जगह पे सिर्फ और सिर्फ national commission for SC and ST था। अब ये बड़े आपने दिमाग में इस बात को रखना है कि national commission for SC and ST दोनों था। I repeat, sixty fifth constitutional amendment act 1990 में national commission for SC and ST दोनों को ही, ये एक ही कमीशन था जो एससी के वेलफेयर भी देखता था, एसटी के वेलफेयर भी देखता था, और इस कमीशन को, ये एक ही कमीशन था और इस कमीशन को कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी बना दिया गया था। प्लस जो कमिश्नर था उसकी जो, अ, पोस्ट थी उसको इस कमीशन ने रिप्लेस कर लिया था। नाउ मूविंग फर्दर, हम तो कर रहे हैं national commission for SC, यहाँ पे तो बना था national commission for SC and ST, ठीक है। तो, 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 तो इसका मतलब ये national commission for SC and national commission for ST ये दोनों कभी अलग हुए थे, बाइफर्केट हुए थे, तो वो कब हुए थे? Eighty ninth constitutional amendment act 2003, 2003 में एटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट में जो हमारा national commission for SC and ST था वो क्या हो गया था, बाइफर्केट हो गया था। बाइफर्केट होता है कि दो हिस्सों में बंट गया था, बाइफर्केटेड, ठीक है, इनटू किसमें, national commission for SC, और ये कहाँ पे गया, article 338 of part 16 and national commission for ST article 338A of part 16, of part 16। तो ये जो हमारा कमीशन था इस प्रकार से इसकी इवोल्यूशन होती है। तो क्या हुआ, स्टार्टिंग से करते हैं। सबसे पहले ओरिजिनली जो हमारा संविधान था उसमें प्रोविजन थी national commission for commissioner for SC and ST, यानी एक ही कमिश्नर था जो कि एससी और एसटी दोनों के वेलफेयर को देखता था, ठीक है। 1978 में ऐसा किया गया कि एक कमीशन सेटअप कर दिया गया, संवैधानिक बॉडी नहीं थी वो, ना ही वो कोई पार्लियामेंट ने एक्ट पास किया था, कोई स्टैचुरी बॉडी भी नहीं थी। एक मेयर रेजोल्यूशन से एक नॉन स्टैचुरी बॉडी बना दी गई कमीशन, जो कि पैरेलल चल रही थी कमिश्नर के। कमिश्नर अपना काम कर रहा है और वो जो कमीशन है वो अपना काम कर रहा है। 1990 में क्या, 1987 में क्या किया, उस जो कमीशन थी उसकी पावर्स को कुछ बढ़ा दिया गया, मॉडिफाई कर दिया गया और उस कमीशन का नाम क्या रख दिया गया, national commission for SC and ST. अब सिक्सटी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट हुई तीन साल बाद 1990 में, तो उस समय क्या किया गया, ये जो national commission for SC और एसटी था इसको क्या कर दिया गया, इसकी पावर्स को और ज़्यादा मॉडिफाई कर दिया गया। एक मल्टी मेंबर जो कमीशन था, obviously national commission for SC and ST multi member commission तो वही होता है ना जिसमें एक से ज़्यादा मेंबर होते हैं, तो उसमें एक से ज़्यादा मेंबर कर दिए गए और उसकी जो पावर्स थी वो और ज़्यादा बढ़ा दी गई और उसका जिक्र सीधा संविधान में कर दिया गया, आर्टिकल 338 में कर दिया गया। अब वहाँ पे जो आर्टिकल 338 में जो कमिश्नर के बारे में प्रोविजंस थी उसको हटा दिया गया और उसकी जगह पे जो कमीशन था वो ला कर रख दिया गया। So national commission for SC and ST बना दिया गया, संवैधानिक बॉडी, जो कमिश्नर था एससी और एसटी का उसको रिप्लेस कर दिया गया, उसकी जगह पे कमीशन आ गया। तो ये हुआ था sixty fifth constitutional amendment act 1990। तो अगर आपसे कोई पूछे कि national commission for SC and ST संवैधानिक बॉडी कब बनी थी, तो वो बनी थी sixty five constitutional amendment act 1990 में।
अब आपको पता है कि ये कमीशन अब एससी एंड एसटी का दोनों का इकट्ठा नहीं है, ये कमीशन अब एससी का अलग है और एसटी का अलग है। तो ये दोनों अलग कब हुए? 2003 में, यानी इसके काम करने के 13 साल बाद एटी नाइन्थ संवैधानिक संशोधन हुआ, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट हुआ 2003 में। तो इस समय पे जो national commission for SC और एसटी थे वो बाइफरकेट हो गए, टूट गए किस में? National commission for SC में and national commission for ST में। तो जो national commission for SC था वो आता है आर्टिकल 338 में, national commission for ST है वो आता है आर्टिकल 338 ए में। तो ये आता है part four, uh, sixteen of the Indian constitution. तो I hope आपको यहाँ तक सारा समझ आया होगा। तो ये जो कमीशन था बेसिकली एग्जिस्टेंस में कब आया? 2003 में तो इसको तोड़ा गया था ना कि एक ये कमीशन, जैसे एससी एंड एसटी का जो कमीशन था उसको तोड़ दिया गया था ना, एससी बना दिया गया था 338 में और एसटी बना दिया गया था 338 ए में। तो ये इसने अपना काम कब करना शुरू किया, ये एग्जिस्टेंस में कब आया? तो 2004 में जो national commission for SC था वो क्या हुआ, केम इनटू एग्जिस्टेंस, यानी अब ये एग्जिस्ट करना शुरू कर गया, केम इनटू एग्जिस्टेंस। तो I hope आपको यहाँ तक सारा समझ आ गया होगा। सो नेक्स्ट चलते हैं अब इसके आगे। आप इन चीज़ों के अगर हैंड रिटन नोट्स बनाओगे तो वो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होंगे। कोई भी हम इसमें ट्राई करते हैं कि एक भी एस्पेक्ट इसमें ना छोड़ा जाए, आपको हर छोटी से छोटी चीज़, हर बड़ी से बड़ी चीज़ यहाँ पे बताई जाती है, क्योंकि, अ, नो डाउट अगर आप एसएससी का एग्ज़ाम दे रहे हैं या आपने सी टेट का, पी टेट का एग्ज़ाम देना है तो कई बार इतनी डिटेल में हर चीज़ नहीं भी पूछी जाती, बट स्टिल आपको पॉलिटी एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके बारे में आपको एज अ सिटीज़न आपको हर एक चीज़ की नॉलेज होनी चाहिए, है ना। तो अगर ज़्यादा कर लेंगे तो उसमें कुछ ऐसा नहीं है कि हमारा नुकसान हो जाएगा, है ना। ज़्यादा करने से हमें फ़ायदा ही होता है। अगर हम ज़्यादा करेंगे तो हमें क्या होता है कि वो जो नॉलेज है वो हमें ज़्यादा उस चीज़ के, के बारे में पता चलता है। तो एग्ज़ाम में जाके अगर हम कंफ्यूज भी हो रहे हैं ना कोई एक दो ऑप्शंस के बीच में, अगर हम लिमिटेड ही करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है हम कंफ्यूज होंगे। तो अगर हमने कुछ एक्स्ट्रा उस चीज़ के बारे में हमने पढ़ा हुआ है, हमें नॉलेज है, तो वो ऑप्शंस को देख के हमें ना कई बार जजमेंट हो जाती है कि अच्छा हम ऐसे लगा सकते हैं, ये ऑप्शन करेक्ट हो सकता है। यानी ऑब्वियस सी बात है अगर, अ, हम भी इंसान हैं, हर इंसान को पूरा पेपर नहीं आता होता है ना, हर चीज़ के बारे में हमें नहीं पता होता, बट एग्ज़ाम को करेक्ट करने के लिए ऐसा होता है कि हमें एटलीस्ट कि ऑप्शंस के बीच में हमें स्मार्टली हमें पता होना चाहिए, हमें तरीका होना चाहिए कि हम उस ऑप्शन को टिक लगाएं कैसे। तो उसके लिए अगर हम थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा कर लेंगे तो उससे हमें आइडिया लग जाता है कि नहीं ऐसा तो नहीं होगा, ये, ये ऑप्शन तो नहीं ही होगा। ऐसा नहीं पता हमें कि इन चारों में से कौन सा ऑप्शन है, बट हमें ऐसा पता लग जाता है कि ये वाला ऑप्शन तो नहीं होगा। तो अब अगर आपको चार ऑप्शन थी तो उसमें से अब तीन ही रह गई, अगर उसमें तुक्का भी लगा रहे हो तो ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है कि वो आपका तुक्का सही होगा, है ना। सो इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा पढ़ना ही बेटर होता है, ठीक है। ओके, सो नेक्स्ट करते हैं इसकी कंपोजिशन। कंपोजिशन में अब कौन कौन से कितने कितने मेंबर होते हैं, देखिए इसकी जो कंपोजिशंस होती हैं, कौन अपॉइंट करता है, कौन रिमूव करता है। जब से हमने ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ की हैं ना, हमने स्टार्ट की हैं, तो ये चीज़ें काफ़ी आ रही हैं इसमें, है ना। तो ये चीज़ें होती भी इंपॉर्टेंट है, आपको इस चीज़ के बारे में पता होना चाहिए। थोड़ा सा इसमें एक दो बार आपको रीडिंग लेनी पड़ेगी, फिर ही आपके ये दिमाग में पूरा अच्छे से रहेगा। नेक्स्ट आता है इसकी कंपोजिशन। तो कंपोजिशन में होता है एक चेयरमैन, चेयरपर्सन होता है, ठीक है, प्लस इसके साथ साथ एक वाइस चेयरपर्सन होता है, एक चेयरपर्सन हो जाएगा प्लस एक वाइस चेयरपर्सन हो जाएगा, प्लस उसके साथ साथ तीन मेंबर्स और होते हैं। तो इसका मतलब जो पूरा कमीशन होता है वो कितना मेंबर बॉडी होता है, फाइव मेंबर बॉडी होता है। यानी टोटल इसमें कितने मेंबर्स होते हैं, फाइव मेंबर्स होते हैं, जिसमें से एक चेयरपर्सन होता है, एक वाइस चेयरपर्सन होता है और एक जो तीन होते हैं वो मेंबर्स होते हैं, बाकी के मेंबर्स। और अब इन सबको अपॉइंट कौन करता है? इन सबको अपॉइंट किया जाता है by president, appointed by president by warrant under his hand and seal, by warrant under his hand and seal. तो कौन अपॉइंट करता है इनको? प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है। कैसे? By warrant under his hand and seal. इसके अलावा जो इनकी कंडीशन ऑफ सर्विस होगी, अपने ऑफिस में रहने के लिए जो कंडीशंस फॉलो करनी पड़ेंगी, कंडीशन ऑफ सर्विस एंड जो टेन्योर होगा कि कितने समय के लिए इनको अपॉइंट किया जाएगा, ये कमीशन को अपॉइंट किया जाएगा, तो ये भी कौन डिटरमाइन करेगा? Is to be determined by, तो इस चीज़ को भी कौन डिटरमाइन करेगा? Is to be determined by president. तो जो हमारे प्रेसिडेंट होंगे वही ये चीज़ें बताएंगे, ठीक है।
अच्छा, जो फाइनेंस कमीशन हमने किया था तो फाइनेंस कमीशन की जो क्वालिफिकेशंस थी मेंबर्स की, उसको किसने डिटरमाइन करना था? उसको पार्लियामेंट ने डिटरमाइन करना था। यानी जो फाइनेंस कमीशन की क्वालिफिकेशंस होंगी जो वहाँ के मेंबर्स की, उसको किसने बताना था? कौन, संविधान ने ये रिस्पॉन्सिबिलिटी किसको दी थी? पार्लियामेंट को दी थी, प्रेसिडेंट को नहीं दी थी। मैंने तब भी बोला था आपने इस चीज़ को याद रखना है और अब भी आपको बोल रही हूँ तो दिमाग में रखिए। सो, ये जो चीज़ें होती हैं कंडीशन ऑफ सर्विस और टेन्योर, ये कौन बताएगा? प्रेसिडेंट बताएगा। कितने मेंबर कमीशन हो, कितने मेंबर बॉडी होती है? फाइव मेंबर बॉडी होती है, एक चेयरपर्सन, एक वाइस चेयरपर्सन प्लस तीन अदर मेंबर्स। और इनको कौन अपॉइंट करता है? इनको अपॉइंट करता है president by the warrant under his hand and seal. Next कर चलते हैं आगे, आगे आते हैं इसके फंक्शंस। कमीशन के क्या-क्या फंक्शंस होते हैं। ओके, सो नेक्स्ट अब इसके फंक्शंस के बारे में करते हैं। तो पहला ये जो फंक्शन होता है इसका क्या होता है, इसका मेन काम क्या होता है? डेवलपमेंट करना, वेलफेयर के बारे में सोचना, ठीक है, वेलफेयर करना, डेवलपमेंट करना या फिर प्रोटेक्शन करना किसकी? ऑफ राइट्स ऑफ एससीज, यानी जो शेड्यूल कास्ट होते हैं उनके प्रोटेक्शन करना, उनके राइट्स की, प्लस उनकी डेवलपमेंट करना, प्लस उनके वेलफेयर के लिए काम करना। ये जो कमीशन होता है वो एससी के डेवलपमेंट, प्रोटेक्शन और, अ, वेलफेयर के लिए काम करता है। इसके अलावा एससी से रिलेटेड कोई भी मैटर होंगे तो उस मैटर की ये इन्वेस्टिगेशन भी करता है, यानी एज अ कोर्ट, एक कोर्ट के तरीके से ये क्या करता है, पूरे मैटर्स की इन्वेस्टिगेशन करता है जो भी एससी से रिलेटेड केसेस होते हैं, तो वहाँ पे ये इन्वेस्टिगेशन भी कर सकता है। टू हियर कंप्लेंट्स, तो अगर एससी जो होते हैं उनको कोई भी कंप्लेंट आती है, कोई भी प्रॉब्लम आती है, तो वो national commission for SC के पास जाके अपनी कंप्लेंट दर्ज करवा सकते हैं और वो कंप्लेंट को सुनने का काम और उस पर आगे वर्क करने का काम है वो भी ये कमीशन करता है। ये कमीशन को ये भी पावर होती है कि आगे एफिडेविट्स या फिर कोई प्रूफ या फिर कोई विटनेस वो बुला सकता है इनके केसेस को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। इसके अलावा ये एडवाइस भी देता है गवर्नमेंट, ठीक है, सेंटर के लेवल पे, स्टेट के लेवल पे एससी और एसटी के डेवलपमेंट के लिए क्या-क्या करना चाहिए, कौन-कौन से प्रोग्राम्स आने चाहिए, तो उस चीज़ के लिए भी ये क्या करता है, यानी for their socio economic development.
तो उनकी सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए ये भारत सरकार को एडवाइस भी करता है कि आप किस प्रकार से जो है इन, जो एससी है, एसटी है, उनकी सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट कर सकते हैं, तो उसके ऊपर भी एडवाइस आती है। Then next आता है कि ये अपनी एनुअल रिपोर्ट देते हैं किसको, प्रेसिडेंट को। तो ये अपनी पूरी साल की रिपोर्ट तैयार करके कि हमने क्या किया है, क्या नहीं किया है, कितना कितना हमने वर्क किया, ठीक है, ये पूरी की पूरी अपनी रिपोर्ट तैयार करते हैं और एक साल की जो रिपोर्ट है वो किसको दे देते हैं, प्रेसिडेंट को सबमिट करवाते हैं। तो ये इसके कुछ फंक्शंस थे, यानी बेसिकली ये एससी के वेलफेयर के लिए काम करता है, उनके मैटर्स में कोई इन्वेस्टिगेशन, उनकी कोई कंप्लेंट सुननी या सरकार को एडवाइस करना कि आप उनके डेवलपमेंट के लिए क्या-क्या कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या, ये सारे क्या होते हैं, इनके ही फंक्शंस होते हैं। अब ये जो एनुअल रिपोर्ट प्रेसिडेंट को दी जाती है, तो देखिए अब जो national commission for SC है ये क्या करेगा, अपनी पूरे साल भर की रिपोर्ट को तैयार करेगा कि हमने साल भर में क्या-क्या किया। ये रिपोर्ट किसको देगा, प्रेसिडेंट को देगा, ठीक है। और प्रेसिडेंट जनरली क्या करता होता है, ये रिपोर्ट को फिर पार्लियामेंट के आगे रख देगा कि ये लीजिए, पार्लियामेंट के दोनों घरों के आगे रख देगा, लोकसभा एंड राज्यसभा, कि ये था national commission की साल भर की रिपोर्ट, उन्होंने ये ये काम किया है। दूसरी बात, प्रेसिडेंट इस बार क्या कर सकता है, national commission for SC के लिए प्रेसिडेंट के पास अब एक और ऑप्शन है, वो क्या कर सकता है कि अगर इसमें कोई स्टेट इन्वॉल्व है, जैसे आप देखिए तो जौन से स्टेट्स में ज़्यादा एससी रहते हैं, है ना, तो अगर स्टेट की किसी की इन्वॉल्वमेंट है तो प्रेसिडेंट क्या कर सकता है, उस स्टेट के गवर्नर को भी ये रिपोर्ट दे सकता है। और गवर्नर फर्दर क्या करेगा, उस रिपोर्ट को किसके आगे रखेगा, स्टेट के लेजिस्लेचर के आगे रखेगा, वहाँ की विधानसभा के आगे रखेगा। तो इसका मतलब जो national commission for SC है वो अपनी रिपोर्ट किसको देगा साल भर की, प्रेसिडेंट को। प्रेसिडेंट वो रिपोर्ट पार्लियामेंट के आगे तो रखेगा ही रखेगा, इसके अलावा अगर कोई स्टेट इन्वॉल्व है तो वो क्या करेगा, उस रिपोर्ट को उस स्टेट के गवर्नर को दे देगा और वो गवर्नर कहाँ पे रखेगा, ऑब्वियसली उस स्टेट के स्टेट लेजिस्लेचर के आगे रखेगा। तो यहाँ तक हमने कर लिया। नेक्स्ट करते हैं हम इसकी फंक्शन पावर्स। अब national commission for SC की पावर्स क्या होती हैं, पावर्स, ओके, तो इसकी जो सबसे पहली पावर होती है वो होती है it acts as a civil court.
यानी अगर कोई व्यक्ति कोई कंप्लेंट लेके आता है एससी के मैटर के रिलेटेड, तो ये सिविल कोर्ट की तरह एक्ट करते हैं, यानी कि ये सामने वाले से कोई विटनेस गवाह भी मंगवा सकते हैं। इसके अलावा ये, अ, सामने वाले से ओथ कि आप कसम खाइए, आप जो बोल रहे हैं सच बोलेंगे, ये चीज़ भी करवाते हैं। Then कोई भी अगर इनको पेपर चाहिए, कोई प्रूफ चाहिए, कोई डॉक्यूमेंट चाहिए, तो ये एफिडेविट्स चाहिए, तो ये सभी जो चीज़ें हैं ये मंगवा सकते हैं, एक कोर्ट की तरह काम करते हैं कोई भी जस्टिस को, अ, जस्टिस को करने के लिए। तो इसका मतलब जब भी एससी के रिलेटेड कोई भी मैटर आता है तो ये एज अ सिविल कोर्ट बन के उस मैटर की इन्वेस्टिगेशन है जो या जो जुडिशियल प्रोसीडिंग्स है वो आगे चलाते हैं। तो ये भी इसकी एक पावर है कि ये क्या करते हैं, act as a civil court, एक सिविल कोर्ट की तरह एक्ट करते हैं। नेक्स्ट जो इसकी पावर है वो ये है कि अगर भारत की सरकार ने या किसी राज्य की सरकार ने एससी के वेलफेयर के लिए कोई प्रोग्राम्स चलाना है तो वो क्या करते हैं, ज़्यादातर is required to consult SC, national commission for SC. तो चाहे भारत की सरकार हो चाहे राज्य की सरकार हो, अगर उन्होंने एससी के लिए कोई प्रोविजंस बनानी है, कोई स्टेप्स लेना है, तो they are required to consult SC. तो चाहे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हो और गवर्नमेंट ऑफ स्टेट हो, तो अगर उन्होंने कोई ऐसा डिसीजन लेना है, ठीक है, तो ये क्या करेंगे, are required to consult national commission for SC. तो इनको कंसल्ट करना ज़रूरी होता है, ठीक है, फॉर रिलेटेड पॉलिसी मैटर्स। तो अगर कोई भी पॉलिसी बनानी हो किनके लिए, एससी के लिए, तो they are required to consult national commission for SC. अब आगे देखिए, अब जितने भी ये फंक्शंस हैं, जितने भी ये पावर्स हैं, ये किसके रिलेटेड है, national commission for SC, SC के वेलफेयर के रिलेटेड। एससी को कोई प्रॉब्लम आएगी, एससी ने कोई कंप्लेन करनी है, एससी के मैटर में कोई इन्वेस्टिगेशन करनी है, एससी के लिए कोई पॉलिसी बन रही है, तो कौन आगे आके बोलेगा, national commission for SC. Anglo Indians को कोई प्रॉब्लम आ रही है, एंग्लो इंडियंस के मैटर में कोई इन्वेस्टिगेशन करनी है, एंग्लो इंडियंस की कोई कंप्लेंट्स को सुनना है, एंग्लो इंडियन के लिए कोई प्रोविजन बन रही है उसमें, अ, एडवाइस देनी है, तो वो भी national commission for SC ही करेगा। यानी national commission for SC जो काम एससी के लिए कर रहा है वही काम वो एंग्लो इंडियन के लिए भी करेगा। तो इसकी जो पावर्स होती हैं फॉर एंग्लो इंडियंस भी क्या होती हैं, एंग्लो इंडियंस के लिए भी इसके पास क्या होती हैं, सिमिलर पावर्स ही होती हैं जो कि एससी के लिए होती हैं। जो काम इसने एससी के लिए करना है वही काम इसने एंग्लो इंडियंस के लिए भी करना है। तो इसका मतलब इसकी पावर्स यहाँ पे बिल्कुल सिमिलर होती हैं जो कि एससी के रिलेशन में होती हैं। नेक्स्ट फॉर बीसी, अब जो पावर्स इसने एससी के लिए है इसके पास, वही पावर्स उसके पास एंग्लो इंडियंस के लिए और वही पावर्स इसके पास बीसी अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए भी थी, अब नहीं है। और कब तक थी? 2018 तक, यानी 2018 तक जो काम national commission for SC SC के लिए कर रहा था, national commission for SC Anglo Indian के लिए कर रहा है, वही काम national commission for SC OBC के लिए भी करता था। कब तक करता था? 2018 तक करता था, ठीक है, टिल 2018। बट फिर क्या हुआ, 2018 में 102 संशोधन हुआ संविधान में, 102 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2018, और उसकी वजह से नेशनल कमीशन फॉर बीसी बन गया, जो कि अब बैकवर्ड क्लासेस के वेलफेयर के लिए काम करता है। और जो नेशनल कमीशन फॉर एससी है वो अब बीसी की जो कैटेगरी थी उससे अपने आप को उसने रिलीव कर लिया, उसको रिलीव मिल गया, रिलीफ मिल गया। तो इसका मतलब क्या है कि अब नेशनल कमीशन फॉर एससी किसके वेलफेयर के वेलफेयर के लिए काम करता है? एससी और एंग्लो इंडियंस। बीसी के लिए भी पहले करता था 2018 तक, बट 2018 में क्या हुआ, 102 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट हुआ और बीसी के लिए एक अलग सा, अ, जो कमीशन है वो तैयार हो गया था, नेशनल कमीशन फॉर बीसी। तो इसके साथ हमारा ये जो चैप्टर है वो अच्छी तरह से कंप्लीट हो जाता है। हमने एक एक आस्पेक्ट अच्छे से किया है। आई होप आपको समझ आया होगा। Thank you so much.